साबर मती ओनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है तो इस वीडियो में हम क्लास 12 फिजिक्स के अंतरगरत बायो सेवर्ट का नियम देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टन नियम है हमारा ये बायो सेवर्ट का नियम बायो तिथा सेवर्ट नामक दो फ्रांसीसी वग्यानिक उन्हों ने दिया था उन्होंने क्या किया था जो चुम्बकी छेत्र होता है उसके संबंद में एक नियम दिया था किसी चालकतार के चुम्बकी छेत्र के संबंद में एक नियम दिया था जिसे हम लोग कहते हैं बायो सेवर्ट का नियम तो यहां पर हम लोग लिखेंगे सन 1820 इसवी में फ्रांसीसी वैग्यानिक कौन से वैग्यानिक थे फ्रांसीसी वैग्यानिक बायो तेथा सेवर्ट ने नाम क्या है वैग्यानिक का बायो तेथा सेवर्ट ने तो फ्रांसीसी वैग्यानिक बायो तेथा सेवर्ट ने बायो सेवट ने किया कि 1820 इस्वी में चालक के द्वारा चारो और उतपन चुम्बकी ये छेत्र चालक के द्वारा चारो और उतपन चुम्बकी ये छेत्र कौन सा छेत्र होगा यहाँ पर चुम्बकी ये छेत्र तो चुम्बकी छेत्र के संबंध में एक नियम दिया एक नियम का प्रतिपादन किया जिसे हम लोग जिसे क्या कहते हैं जिसे बायो सेवट का नियम कहते हैं तो यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि 1820 इसवी में प्रांसीसी वग्यानिक बायो तिथा सेवट ने क्या किया जो चालक है उसके चारो और उतपन चुम्बकी ये छेत्र के संबंध में एक नियम का प्रतिपादन किया जिसे हम लोग कहते हैं बायो सेवट का नियम तो इसमें सबसे इंपोर्टन जो चीज है ना वो यह है कि इसका हम फीगर समझ लें कि इसमें किस प्रेकार से जो हमारा चालक होता है उसके चारो और चुम्बकी छेत्रुत्पन होता है तो सबसे पहले हम लोग इसका फीगर देख लेते हैं तो सबसे पहले इस प्रे इस चालक तार हम लोग क्या करेंगे चुम्बकी च्षेत्र ग्याद करेंगे अब हम लोग माल लेते हैं कि जो चालक तार हमने लिया है न डिल्टा एल इसमें एक अलपांस होगा डी बी और उससे जो चालक तार है इससे हम बिन्द पी को मिला देते हैं और बताते हैं कि जो चालक तार है और इससे बिन्द पी की बीच की जो दूरी है न ये स्मॉल आर है चालक तार से बिंद पी तक की जो दूरी है वो क्या है आर है तो यहां पर जो अलपांस होगा वो इस बिंद पी के साथ यहां कुछ कोड बनाएगा तो इस चालक तार और इस बिंद पी के बीच यहां बनने वाले कोड को हम लोग कह देते हैं ठीटा तो यहां बनने वाले कोड को हम लोग क्या माल लेते हैं ठीटा माल लेते हैं तो अब इसी बिंद पी पर हमें चुम्बकी छेतर ग्यात करना होता है तो यहां पर हम बताएंगे कि जो बिंद पी है ना इस पर जो चुम्बकी छेतर उत्पन होगा वो भी होगा चुम्बकी छे किस प्रेकार से संबंद रखता है चुम्बकी छेत्र और इस आर का क्या संबंद है चुम्बकी छेत्र का चालक की लंबाई से क्या संबंद है चुम्बकी छेत्र का यहां बनने वाले कोड से क्या संबंद है यही बताया था बायो और सेवर्ट ने तो यहां पर हम लोग देख लेवर्ट के नियमा नुसार, यहां पर हम लोग लिखेंगे बायो सेवर्ट के नियमा नुसार की बायो सेवर्ट के नियम के अनुसार क्या हो जाएगा? तो जो बाजो सेवट का नियम है वो कहता है कि जो चुम्बकी छेतर डीबी है चुम्बकी छेतर जो क्या है वो डीबी है वो चालक में बहने वाली धारा यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पर एक धारा बह रही है वो आई है तो जो चुम्बकी छेतर डीबी होगा वो चालक में बहने वाली धारा जो आई है ना इसके समानुपाती होती है समानुपाती का मतलब होता है कि जिस प्रकार से परिवर्तन हमारा चुम्बकी छेतर में होगा उसी प्रकार से परिवर्तन धारा में होगा तो यहां पर सबसे पहला point हम लोग लिखते हैं सबसे पहला point ये लिखेंगे कि चुम्बकी छेत्र डीबी चालक में बहने वाली धारा आई के समानुपाती होती है समानुपाती को ही हम लोग अनुक्रमानुपाती भी बोलते हैं तो धारा के समानुपाती होती है मिन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा तो मिन्स यहाँ पर यह हो जाएगा कि जो डीबी है ना डीबी वो क्या हो जाएगा समानुपाती हो जाएगा आई के समानुपाती का मतलब है कि अगर I बढ़ेगा तो DB बढ़ेगा मिंस चुम्बकी छेत्र बढ़ेगा तो धारा बढ़ेगी चुम्बकी छेत्र घटेगा तो धारा घटेगी तो ये होता है हमारा समानुपाती तो पहला पॉइंट आप लोगों को clear हो गया होगा नेश्ट हम लोग लिखते हैं दूसरा पॉइंट ये कहता है कि जो चालक का चुम्बकी छेतर डीबी है वो चालक की लंबाई डेल्टा एलके अनक्रमानुपाती होता है तो पहला पॉइंट आपको बताना है कि धारा के समानुपाती होगा चुम्बकी छेतर दूसरा पॉइं लिखते हैं कि चुम्बकिये छेत्र क्या लिखेंगे चुम्बकिये छेत्र चुम्बकी छेत्र चालक की लंबाई चालक की लंबाई हमने कितनी मानी है डेल्टा एल तो चुम्बकी छेतर चालक की लंबाई डेल्टा एल या डी एल चुम्बकी छेतर चालक की लंबाई डी एल के समानुपाती होती है चुम्बकी छेतर क्या होता है समानुपाती होता है तो समानुपाती होती है यहाँ पर इस अनुक्रमा नुपाती या पिर समानुपाती हो जाएगा किसे डियल के? याद रखिएगा अनुक्रमा यहां दूरी को लेकर कि जो बिंद पी से इस चालक तार की दूरी है ना आर इससे क्या संबंध होगा चुम्बकी छेतर का तो जो चुम्बकी छेतर होता है चुम्बकी छेतर जो होता है यह चालक से बिंद पी तक की दूरी के ध्यान दिजिएगा चुम्बकी छेतर चालक से बिंदपी तक की दूरी मिन्स किसके आर के वर्ग के आर के वर्ग के मिन्स आर का क्या करना है वर्ग करना है तो आर के वर्ग के वियूत क्रमानुपाती होती है क्या होती है वियूत क्रमानुपाती वियूत क्रमानुपाती का मतलब वान अपान करके होगा तो यहां पर हम चुम्बकी छेत्र चालक ते था बिंदुपी के बीच की दूरी के वर्ग के वियुत क्रमानुपाती होती है क्या होती है वियुत क्रमानुपाती होती है वियुत क्रमानुपाती का मतलब होता है कि साइन तो यही रहेगा पर इधर वाला वन अपान करके लिखा जाता है मीन्स आगे बढ़ेगा तो पीछे वाला क्या होगा घटेगा तो इसे हम लोग कुछ इस परकार से लिखते हैं कि जो DB होगा, DB ये वियुत्रक्रमानुपाती होगा, साइन दोनों में एक ही बनता है, बस पीछे वाला 1 अपान करके, 1 अपान दूरी, दूरी क्या है R और इसके वर्ग के, तो दूरी के वर्ग के वियुत्रक्रमानुपाती क लगा जाएगा इसे, तो इस परकार से हो जाएगा DB, वियुत्रक्रमानुपाती होता है R स्क्वार के, लिखा जाएगा DB और ये साइन लगाया जाएगा 1 अपान R स्क्वार, इसके बाद हम लोग चौथा पॉइंट लिखते हैं, चौथे पॉइंट में हम लोग बताते हैं की जो चुमबकी छेतर DB है इसका हमारे कोड ठीचा से क्या संबंध है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे की अलपांस ते था बिंदु पी के मध्य बने कोड तो मध्य कौण सा कोड बन रहा है ठीटा तो मध्य बने कोड की जिया मतलब होता है क्या जिया मतलब होता है साइन ठीटा जैसे हम लोग कोड पढ़ते हैं त्रिकोड मीती में साइन ठीटा कौश ठीटा टैन ठीटा तो वहाँ पर जिया का मतलब होता है साइन ठीटा तो वही यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि जो कोड बनना ठीटा न उसकी ज्या means sign ठीटा तो जो ज्या होगा उसके समानुपाती होता है तो अलपांस ते था बिंद पी के मद बने कोड की जया के चुम्बकी छेतर समानुपाती होता है चुम्बकी छेतर क्या होता है समानुपाती होता है तो यहां से आपको आसानी से याद हो जायागा तो यहां से हो जायागा हमारा क्या हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि जो DB होगा जो DB होगा वो क्या हो जाएगा समानुपाती हो जाएगा साइन ठीटा के तो इस प्रकार से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि केवल एक ही में विद्क्रमानुपाती है किसमें दूरी के वर्ग के विद्क्रमानुपाती बाकी जो हम लोग धारा बोलेंगे जो हम लोग चालक की लंबाई बोलेंगे और जो हम लोग बीच में बनने वाले कोड की जिया बोलेंगे इन सब में समानुपाती होता है केवल चुम्ब की छेतर जो होगा वो चालक और बिंद पी के बीच की दूरी के वर्ग के विद्कुरमानुपाती होता है तो इस प्रकार से आपको ये चार एक्वेसन दिक रहे होंगी फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ तो अगर हम इनको एक एक करके न बोलना चाहें तो इनको हम एक साथ भी बोल सकते हैं कि डायरेक्ट की चुम्ब की छेतर किसके समानुपाती और किसके विद्कुरमानुपाती है तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे इसको हम लोग समी करण मान देते हैं इसको हम लोग एक्वेशन सेकंड कह देंगे, इसको एक्वेशन थर्ड कह देंगे और इसको एक्वेशन फोर कह देंगे. तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे समी करड़ 1,2,3,4 को समलित रूप से लिखने पर समलित रूप से अगर हम कहेंगे तो हम यह कहेंगे कि जो हमारा डीबी है अनकरमानुपाती होता है किसके सबसे पहला हमारा क्या आया था सबसे पहला हमारा आया था आई और उसके बाद डीयल उसके बाद हम साइन ठीटा क्योंकि यह तीनों हमारे उपर होंगे समानुपाती ह साथ में इनको हम रखेंगे तो यहां से आ जाएगा I क्या जाएगा I आ जाएगा DL आ जाएगा Sine Theta आ जाएगा और जो हमारा 1 अपॉन करके था इसमें 1 है तो 1 का मल्किप्राई होगा तो यहीं बचेगा तो डारेक्ट हम लोग लिखेंगे upon R square तो यहां से हमारा आ जाएगा कि जो DB होता है वो अनकरमानुपाती होता है I DL Sine Theta के तेथा व्यूत्रकमानुपाती होता है R square के तो आप लोगों को इस प्रकार से क्लियर हो गया होगा कि बायो सेवर्ट का नियम मुखेता यह है इसमें चार पॉइंट है जो आप लोगों को क्रम से याद हो जाएंगे धारा के समानुपाती होता है चालक की लंबाई के समानुपाती होता है बीच की दूरी के वर्ग के विद्क्रमानुपाती होता है और बनने वाला जो कोड है उसकी जाके समानुपाती होता है पर्ट का निया मच्छे से क्लियर हो गया होगा थैंक यू